कर दोस्तों कि नमस्कार दोस्तों आए देखते हैं आज नया एड़ करते हैं इस बार हम यह देखेंगे कि कंप्यूटर ऑल इनवन पीची ऑल इनवन पीची किस प्रगार से एड़ करेंगे इसके लिए बह अपना अचांट कर लेता हूं कि कि ऑल इनवन पीची किसी भी टाइब को कंप्यूटर हो या पीची हो उसको आप इसमें programming काई करेंगे और दॉना यह सब क्या है कि यह सब Q2 में चले जाते हैं Quadrant 2 में इससे कि कभी-कभी बड़ी समस्या होती है इन लोग इनको अप्लोड करने में इस प्रोडक्ट को तो मैं यह आपको लाइब दिखाऊंगा एक विड़ाई की तो मैं उसी के बेस पे आपको यह करके दिखा रहा हूं कि किस प्रकार से हम कम्प्यूटर याप इसी को एड़ करें दिखिए विड़ाई हुई है इसकी आप देख सकते हैं कि 24 तारी इसकी लाइज टीट है और सरकारी विवाद की है तो अभी आप यहां भी मैं आपको दिखा दो इसका स्पैसिफिकेशन ठीक है बायर स्पैसिफिकेश अब देख सकते हैं यह चीज यहां पर है और यहां पर आप यह देखिए आपर इसमें प्रिंटर एंड यूपियर तो है ठीक है और इसमें सारी टम्स कंडिशिन दे रखिए वह आपको करने पड़ेंगे जब भी आप इसको पार्टिसिपेट करें तो मैं आपको सिर्फ यह बता रहा हूंगी किस प्रकार से इस प्रोड़क्ट को हम सबसे पहले एड करने के लिए हमको पहले सर्च करना पड़ बहुत आसानी से आप उसको कर सकते हैं तो यहां पर जाके उन्हें सर्च करें लेकिन कोई दिखा नहीं से परिशान होने की बात नहीं कि नूव डेटा बता रहा है तो इसका जो ओल्ड वाला फॉर्मेट आता है यह वाला ठीक है हम यहां पर सार्च करेंगे कि देखिए नो रिकॉर्ड फाउंट दिखाड़ तब भी कोई परिशान होने की जरूरत नहीं है यहां पर क्या है यहां पर तीन चीज़ें मांगी गई है एक है टेक्स्टॉप एक है आपका प्रिंटर है और एक यूपियस है तो मैं यह आपको दूसर आप्शन बता रहा है देखिए आपके सामने ही सारी चीज़ें चल लएंगे यहां पर आप से क्या है कि थोड़ा बहुत हमें यह चीज़ें देखने पड़ती है ध्यान रखने पड़ती है यह तो आपको डारिक पता हो कि किस तरह की बीड है या तो फिर आपको इस तरह से चेक करना ज्यादा परिशान होने कि या गवराने की दोरूरत नहीं है कि पिड़ा में मिल नहीं रही है अब आप यहां पर देखिए तीसरा option ने कस्टम तो सच्थ हैं तो यह प्रोडक्ट है तो बीड में होगा या कस्टम अज़िए अब मैं कस्टम भीड में जासे जहां पर आगया मनें किया तो नहीं आया तो हो सकता कि इसमें नहीं है तो एक में इसा नहीं में तो अब घृ отдель को थए अब यूए Amore करेंगे अ तो है यह इंदो इसलिभा इंपोर्टेंट ते कि PC, Computer, Printer, UPS को किस प्रकार से हम जम पोटल में एड़ करेंगे यह इसकी में बात है ठीक है इससे आप सीख जाएंगे कि किस प्रकार से हम इसारी चीज़ें एड़ कर सकते हैं यहाँ पर भी नहीं है यहाँ जितने भी प्रोडक्ट आये हमारे यहाँ पर अभी को अभी कंप्यूटर यह PC नहीं है और यह सारी चीज़े आये वह है लेकिन हम आप यहाँ आहरे देख सकते हैं कि कॉम्पीटर यह IPC इसमें नही तो हम वही चीज़ां को बताएंगे कि इसमें फिर हम किस प्रकार से PC को अप्लोड करें गया है अब आप यहाँ निव आईटम तो यहां पर देखिएगा यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर प्रोड़क्ट आपको एड़ करना है उससे पहले उसकी आपको निकालनी पड़ेगी अगर आप स्की कांफिग्रेशन निकाल लेंगे तो उससे क्या आपको इसली तो वो हो जाएगा तो मैंने इसकी कांफिग्रेशन निकाल लखें मगार रखें है तो यह पी आलिन वंट टेक्सटॉप फीशी कि अभी आप इसका जैसे अगर नहीं आइडिया लगता है तो आप इसको जाके साइट से भी तेख सकते हैं कि और लिन वन टेक्स्टाव कि अधिक्स्टाव कि अधिक्स्टाव और क्या था हम एच्पी के ही स्टाइट से इसका वो डिल सकते हैं इसका यही निकाल सकते हैं यही चीज है ठीक है तो कहां विया है कि अपकोछ इस स्पैसिफिकेशन मैं आपको मैच भी करा दे रहा हूं यहां पर देखिए प्रोसेसर टर्फ जन्रेशन इंटल कोर आइफाइफ प्रोस्टी से यह सारी कॉनिफिक्रेशन के ही हिसाफ से प्रोटक्ट को एड़ करेंगे ठीक है तो यहां पर इसने क्या मागा है ब्राइंड या ओ यम मागा है कि अब प्रांड इसने आथे तो यह ब्रांड एच्पी और इन वन टेक्स्टॉप कर दिया है यह इसका स्पैसिफिकेशन ही दिया गया ठीक है इसका स्पैसिफिकेशन दिया गया इसको हमें प्रोस्ट करना पड़े गाए ठीक है मॉड़क हमने डाल दिया यह रोट नियम हो जाएगा हमारा अग्याँ गश्टॉप PC और इसपैसिफिकेशन यह तो वह जाएगा बाकी यहीं से स्पैसिफिकेशन हम पूश ले लेते हैं कि करके हम इसके प्रेस्ट करें कोई दिक्कत नहीं है यह आप इसको आपर स्पैसिफिकेशन कर सका सकता बाकी कुछ कि इसी बिड नमबर डाल देते हैं कि वो मांग रहा है तक में डालते हैं अब यहां पर देखिए हम रिसेलर है इंडिया कर दिया को कि कर दिया अंड्रेट परसेंट कर दिया मॉडल यह काम करता है और पर प्राइज इंक्लूडिंग टेक्स एंडियन रॉपीज है अब हमें क्या करना है इसका और पीसी का प्रेट डाल एंड्क्लूडिंग टेक्स और आप देख लीजे तो प्राइज इंटर काइंड इसका कोई भी प्राइज नहीं किया जाएगा तो इसलिए आप रध्यान से देख के इसका प्राइज एड्ड करिएगा तुस्से की तिक्र ना हो आपको आप मैं इसकी बहुत्तर पांट सो आप एड्ड कर रहा हूं इसको या आप इस समय कुछ भी एक महीने तक नहीं चेंड कर सकते तो आप इसका कुछ भी डाल दीए फिर बाद में इसको आप चेंड कर सकते हैं क्योंकि यह जो अब प्राइश डाल रहे हैं यह हैं कि फाइन फाइन प्रास दाल ने रहे हैं अब यहां पर आप देगे क्या जो इस स्पैसिफिकेशन नहीं तो इन्होंने दे रखा रहे हैं अभी जब हम इसी को दाउन्लोड कर लेते हैं कर लेते हैं यह देखें आप हम इसको डाउन कर लेते हैं कर लोड कर दिया हमने इसको अब आप हम जा पर इसकी इमजेश मैंने पहले से ही रहे हैं आपको यह बात ध्यान लगना है कभी जब ही आप इसमें इमजेश आड़ करें तो आपको इतना ध्यान लगना है कि श्रों क्लिएर होनी चाहिए इमेजेसं कुछ भी नहीं लेका होना चाहिए तो करेंगे जब आप उसको पुद्स होने में चाहेगा तो रिजेक्ट करती है जाएगा है ठीक है तो एच्पी ऑल इंड मन पीची टेक्स्ट आप पीची है यह मैंने आपको इसको करना बता जाए अब आप यहां कर देखिएगा फाइनल स्टेप होगा इसका ही पाइनल स्टेप में क्या करेंगे हम इसको आपको कि आप वह कैप्चर डालना पड़ेगा आप पुछ लिदी लिदी बता रहा हूंगे आप इसको समझते जाए सारे स्टेप्स कि और इससे क्या होगा कि आपको कोई कंफ्योजान नहीं है अब यहांपर देख सकते हैं कि यह यहांपर पब्लिश और पछे चे değer मैं पबिशीया और में वह पिश्षिंप्पु जिसका रहे था जाओ और पिर eranश्ट सब्सक्राइब करना क्या वहां पर आ गया होगा तो हम इसको फिर पार्टिसिपेट कर पाएंगे आगे कि वैसे कुछ टाइम समय लेता है आने में बागी देखिए आप ही यहां पर पर हो जब भी हम इसको पार्टिसिपेट करना चाहेंगे चूल इटम अप्राइज डालेंगे और यहां से इसको पार्टिसिपेट कर सब्सक्राइब यह दिखिए है जिटना भी आपको नमबर इसमें लेना है उतने ही आप इस पर कर सकते हैं दो तीन जी जितनी भी रिक्वाइर्मेंट है उसके हिसाब से आप आप जिस कि अधिया है पहले स्टेप इस तरह से आप इसमें सारा पार्टिसिपेट कर सकते हैं आड़ कर सकते हैं मैंने यहां वे आपको प्रोटक्ट पब्लिश होना बताया है कम्प्यूटर है आपका डेक्स्टॉप है आपका लाप्टॉप है आपका टाबलेट है आपका तो आप किस तरीके से कम्प्यूटर को चिव पोटल में पब्लिश कर सकते हैं और उसको किस प्रकार से उसको पार्टिसिपेट कर सकते हैं अगर किसी भी प्रकार की समय से अदिकत है तो आप उनकों पूछ सकते हैं पाकि मैंने बहुत ही सदल तरीके से आपको बताया है और बहुत आराम से दीरे दीरे बताया है जिससे कि आप कोई इसे पिमिस न करें अगर आप कोई कई कंफूजन हो रहा है तो आप दोबारा भी वीडियो को देखेंगे तो आपको ने बोर क्लियर हो जाएगा अगर कोई डिक्कत समझे आए तो आप उसको हमारे कमेंट दॉक्स पर पूर्च सकते हैं मैं तोबारा इस चीज़ को पूर्च से और फी शरल तरीके से आपको कि अगर बता दूंगा अब तक कि लिए धन्यवागत